नमस्कार, Legally Speaking के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज हम बताएंगे डीईआरसी के चेयरमैन से जुड़ी खबर के बारे में कि उन्होंने हाल ही में शपथ ली या नहीं। इलाहाबाद हाईकोर्ट के सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति उमेश कुमार दिल्ली विद्युत विनियामक आयोग डीईआरसी के चेयरमैन फिलहाल शपथ नहीं लेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने शपथ को 11 जुलाई तक टाल दिया है। सुप्रीम कोर्ट तय करेगा कि नियुक्ति का अधिकार दिल्ली सरकार का या उपराज्यपाल का है। सुप्रीम कोर्ट ने उपराज्यपाल को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। मामले की सुनवाई 11 जुलाई को होगी। एलजी ने केंद्र के सेवाओं को लेकर जारी नए अध्यादेश के तहत जस्टिस उमेश कुमार की नियुक्ति की थी। इसे दिल्ली सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है। दिल्ली सरकार की ओर से सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि इस नियुक्ति पर रोक लगाई जानी चाहिए। ये दिल्ली सरकार के अधिकार क्षेत्र का मामला है। केंद्र अध्यादेश ला सकता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो कुछ भी करे। दिल्ली में चुनी हुई सरकार के तहत ये नियुक्ति आती है। दिल्ली सरकार की लोगों के प्रति जवाबदेह है। एलजी का ये कदम चौंकाने वाला है। केंद्र सरकार अधिकारियों की नियुक्ति के लिए अध्यादेश ले आई और एलजी ने उसके तहत नियुक्ति कर दी। ये सही नहीं है, क्योंकि दिल्ली का प्रशासन दिल्ली सरकार को चलाना है। दिल्ली सरकार वोटरों के लिए जिम्मेदार है, लेकिन उसके पास कदम उठाने का अधिकार नहीं है। सुनवाई के दौरान सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने पूछा, क्या डीईआरसी चेयरमैन शपथ ले चुके हैं? सिंघवी ने इस पर जवाब दिया, उनको गुरुवार को शपथ लेनी है। इस नियुक्ति पर रोक लगाई जानी चाहिए। सिंघवी ने कहा, दिल्ली सरकार ने 200 यूनिट दिल्ली की जनता को फ्री बिजली देने की योजना शुरू की। उपराज्यपाल द्वारा उस स्कीम को बंद करने की कोशिश है। ये थी खबर डीईआरसी से जुड़ी। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। इसी तरह कानूनी खबरों को जानने के लिए वीडियो को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।